हेलो दोस्तों, welcome to Millions Administration YouTube channel. फिर से स्वागत है एक न्यू वीडियो में। इसमें राजस्थान के इतिहास, जिसमें राजस्थान की कला, संस्कृति और साहित्य के बारे में पढ़ेंगे। ये बुक दिशा पब्लिकेशन राजस्थान परीक्षा 2020 की है। पहला क्वेश्चन है, थेवा कला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है? ऑप्शन ए में है सुथार परिवार, बी में है शेखावत परिवार, सी में है गहलोत परिवार, डी में है सोनी परिवार। वीडियो शुरू करने से पहले हम चाहेंगे कि आप मेरे YouTube channel Millions Administration को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें। आंसर होगा ऑप्शन फोर सोनी परिवार। प्रतापगढ़ की मीनाकारी थेवा कहलाती है। थेवा कला के अंतर्गत हरे, नीले, लाल व पीले कांच पर सोने व चांदी की आकर्षक चित्रकारी की जाती है। इस कला को उभारने वाला कलाकार नाथूजी सोनी था। उल्लेखनीय है कि नाथूजी सोनी सोनी परिवार के शंकरलाल सोनी तथा रामनिवास को भी राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया जा चुका है थेवा कला के लिए। प्रसिद्ध मीनाकारी थेवा कला का संबंध है प्रतापगढ़ से। निम्नलिखित में से किस वस्त्र का संबंध राजस्थान से नहीं है? कांधा। सांगानेरी ऑप्शन ए में जो है जयपुर, बाड़मेरी प्रिंट के वस्त्र तथा राजस्थान की बांधनी साड़ी देश भर में प्रसिद्ध है। कौन सा नहीं है? तो कांधा। राजस्थान में ब्लू पॉटरी का प्रमुख केंद्र कौन सा है? जयपुर। चीनीदार मिट्टी के बर्तन पर रंगीन और आकर्षक चित्रकारी का नाम ब्लू पॉटरी है। जयपुर की ब्लू पॉटरी विश्व विख्यात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रसिद्ध ब्लू पॉटरी की दस्तकारी का उद्भव कहाँ से हुआ? पारसिया। ब्लू पॉटरी का जन्म ईरान या पारसिया में माना जाता है। राजस्थान में ब्लू पॉटरी का सर्वाधिक विकास किसके शासनकाल में हुआ था? राम सिंह के शासनकाल में। जयपुर शासक राम सिंह के शासक के समय दिल्ली निवासी भोला नामक व्यक्ति से ब्लू पॉटरी का कार्य सिखलाया गया। इस कला का विकास सवाई जय सिंह, सवाई राम सिंह के शासनकाल में हुआ। ब्लू पॉटरी में नीले रंग की प्रधानता होती है। यह पॉटरी बनाने के लिए गोंद, सोडियम कार्बोनेट, मुल्तानी मिट्टी, क्वार्ट्ज और हरा कांच का घोल तैयार किया जाता है।
ब्लू पॉटरी से संबंधित किस व्यक्ति को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन तीन, कृपाल सिंह शेखावत। मृत प्राय इस कला को पुनर्जीवित करने का श्रेय कृपाल सिंह शेखावत को कहा जाता है, जिन्होंने ब्लू पॉटरी को एक विश्व आयास दिया। बादला क्या है? जिंक से निर्मित पानी की बोतल बादला कहलाती है। कपड़े पर मोम की परत चढ़ाकर चित्र बनाने को क्या कहते हैं? वार्तिक। ऑप्शन ए, वार्तिक। हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की गई है कहाँ पे? सांगानेर में। हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान सांगानेर जयपुर में स्थित है। मथैरन किस जिले की प्रसिद्ध लोक कला है? बीकानेर की। ऑप्शन सी, बीकानेर की। बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जाना जाता है? अजरक प्रिंट के नाम से। राजस्थान में बाड़मेर की अजरक प्रिंट लाल व नीले रंग में दोनों ओर छपाई व मिलर प्रिंट कथई व काले रंग की अधिकता। बगरू की कला लाल छपाई सांगानेर की सांगानेरी प्रिंट, अकोला चित्तौड़गढ़ की दाबू प्रिंट देश विदेश में प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, विश्व प्रसिद्ध अजरक प्रिंट निम्नलिखित में से किस स्थान से संबंधित है? बाड़मेर से, अजरक प्रिंट बाड़मेर। नेक्स्ट है, मिलर प्रिंट का संबंध है मलीर, मलीर प्रिंट का संबंध है बाड़मेर से। राजस्थान का कौन सा शहर बेल बूटों की छपाई की पारंपरिक कला के लिए जाना जाता है? आंसर होगा सांगानेर। उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों के भीति चित्र किस नगर में बनाए हैं? ये आंसर होगा ऑप्शन चार, बीकानेर। उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों ने भीति चित्र किस नगर में बनाए हैं? बीकानेर में। बीकानेर के महाराजा अनूप, अनूप सिंह बीकानेर में सुंदर भीति चित्रण हेतु लाहौर से मुगल शैली के उस्ताद, उस्ता चित्रकारों को लाए थे, जो उस्ताद कहलाते थे। बीकानेर की मथैरन जाति भी इस कला में पारंगत थी। नेक्स्ट है, छातो अम्ब्रेला के लिए प्रसिद्ध, प्रसिद्ध है फालना। कौ-, कौन सा जगह है? फालना अम्ब्रेला के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान में दरियों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन से है? आंसर होगा टांकला सालावास। टांकला सालावास। राजस्थान में लेटा, मांगरोल एवं सालावास जाने जाते हैं कपड़ों की मद्दों की बुनाई के लिए। ऑप्शन एक करेक्ट आंसर है।
टेराकोटा प्रसिद्ध से पद्धति से विभिन्न देवी देवताओं की मूर्तियां बनाई जाने वाला स्थल मोलेला किस जिले में स्थित है? राजसमंद। किस जिले में है? राजसमंद में। राजस्थान का मोलेना या मोलेला गांव किस हस्तकला के लिए प्रसिद्ध है? टेराकोटा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान दरी निर्माण के केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है? टोंक। कागजी टेराकोटा के लिए प्रसिद्ध है अलवर। अलवर की बहुत पतली परतदार बर्तन कागजी कहलाती है, बर्तन कला प्रसिद्ध है। निम्न में से किसे मरुभूमि की कोकिला कहा जाता है? अल्लाह जिलाई बाई को। अल्लाह जिलाई बाई को। अल्लाह जिलाई बाई मांड गायिका बीकानेर निवासी राजस्थान की मरु कोकिला मांड गायिका गाया केसरिया बालम गीत आज राजस्थान की पहचान बना हुआ है। कला एवं साहित्य में उनके योगदान के लिए उन्नीस सौ बिरासी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। मांड गायिका गायिक के लिए उन्नीस सौ बिरासी में पद्मश्री से सम्मानित प्रसिद्ध महिला थी अल्लाह जिलाई बाई। ऑप्शन बी अल्लाह जिलाई बाई। केसरिया बालम आओ नी पधारो महोदेश को अल्लाह जिलाई बाई ने किस राग में गाया? मांड। महारी बरसाले अरी मुमल हालेनी ए आली जे रे देख नामक लोकगीत किस क्षेत्र का है? जैसलमेर का। सुबटिया लोकगीत का संबंध किससे है? भील स्त्री से। मेवाड़ पर्वतीय प्रदेश का सुबटिया लोकगीत भीलनी स्त्री द्वारा पति के लिए संदेश के रूप में गाए जाने वाला विरह गीत है। भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री पुरुष पुरुष साथ मिलकर गाते हैं वह है हमसीडो। मेवाड़ पर्वतीय प्रदेश का हमसीडो लोकगीत भीलों के युगल पुरुष स्त्री पुरुष द्वारा गाया जाता है। निम्नलिखित में से किस संगीत का संबंध राजस्थान से नहीं है? आंसर होगा बाउल। बाउल पश्चिम बंगाल का प्रसिद्ध आध्यात्मिक लोकगीत है।
लांगुरिया लोकगीत हैं भक्ति गीत। गुजरों में अधिक मानी जाने वाले कैला देवी के मंदिर की प्रमुख विशेषता कनक दंडवत है। इनके भक्त इनकी आराधना में प्रसिद्ध लांगुरिया गीत गाते हैं। लांगुरिया गीत का संबंध है कैला देवी से। लांगुरिया गीत किस मंदिर पर गाया जाता है? कैला देवी के मंदिर पर। पावना गीत कब गाया जाता है? ससुराल में जवाई के आगमन पर। ससुराल में जवाई के आगमन पर। पावना किसी घर में ब्याहे जाने वाले व्यक्ति से संबंधित गीत गाए जाते हैं, वे गीत पावना कहलाते हैं। ये गीत भोजन कराते समय गाए जाते हैं, जिनमें मीठी मीठी गालियां दी जाती है। पावना नामक गीत गाए जाते हैं। आंसर एक, नए दामाद को ससुराल में खाना खिलाते समय गाए जाने वाला गाना पावना। नृत्य की कथक शैली का आदिम घराना है जयपुर। मुहर्रम के अवसर पर प्रयोग में लाए जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र कौन सा है? ताशा। ताशा इस वाद्य यंत्र को तांबे की चपटी परत पर बकरे का पतला चमड़ा मढ़कर बनाया जाता है। इसे बांस की खपच्चियों से मुहर्रम के अवसर पर बजाया जाता है। रावण हत्था क्या है? एक प्रकार का वाद्य यंत्र रावण हत्था। राजस्थान में भाट जाति के मुख्य कार्य हैं विभिन्न परिवारों की वंशावली का अभिलेख रखना। निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र बांसुरी की तरह होता है? अलगोजा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंह के द्वारा बजाए जाने वाला वाद्य यंत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? रवाजा। कौन सा नहीं है? रवाजा। कौन सा तत्व वाद्य नहीं है? सतारा। सतारा सुधीर वाद्य यंत्र बांसुरी, अलगोजा व सहनाई का मिश्रित रूप होता है। यह वाद्य यंत्र मुख्य रूप से जैसलमेर व बाड़मेर जिलों में बजाया जाता है। नेक्स्ट है, तार लगा वाद्य यंत्र है जंतर। ऑप्शन डी जंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदिरों तथा राजाओं के महलों के मुख्य द्वार पर बजाए जाने वाला वाद्य यंत्र है नौबत। यह वाद्य यंत्र धातु की अंडाकार कुंडी पर भैंसे की छाल मढ़कर चमड़े की डोरियों से कसकर बनाया जाता है। यह लकड़ी के डंडों से बजाया जाता है।
बांकिया, सिंगी और टोटा लोक वाद्य किस परंपरा से संबंधित है? सुधीर वाद्य से। वाद्यम यंत्र टामक का संबंध किस क्षेत्र से है? मेवात क्षेत्र से। मोरचंग है एक प्रकार की वाद्य यंत्र। राजस्थान के किस लोक वाद्य को जोज हर्प भी कहा जाता है? मोरचंग। ऑप्शन ए मोरचंग। मुगल सम्राट शाहजहां के समय से ही प्रसिद्ध नाहर नृत्य की खेलने की परंपरा कहाँ प्रचलित है? मंडल में, मांडल में। मांडल में शाहजहां के शासनकाल में से होली के तेरह दिन पश्चात रंग तेरह पर नाहर नृत्य आयोजित होता है। भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य क्या कहलाता है? हाथी मना। हाथी मना विवाह के अवसर पर भील पुरुष द्वारा जमीन पर घुटने टेक कर बैठकर तलवार को घुमाते हुए नृत्य करना। प्रसिद्ध बम नृत्य राज्य के किस क्षेत्र का है? आंसर होगा भरतपुर। बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? अलवर भरतपुर का। तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता को समर्पित है? रामदेव जी। रामदेव जी। रामदेव जी मेला का प्रमुख नृत्य कौन सा है? तेरह ताली। नेक्स्ट है, गैर नृत्य किस त्योहार पर किया जाता है? होली। होली पर। प्रसिद्ध राजस्थानी गैर नृत्य में भाग लेते हैं केवल पुरुष। गरासियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है वालर। सिरोही और आबू के इर्द गिर्द गरासिया जाति द्वारा किए जाने वाले इस नृत्य को दो अर्धवृत्त होते हैं। बाहर के अर्धवृत्त में पुरुष व अंदर के अर्धवृत्त में महिलाएं नृत्य करती है। नर्तक हाथ में तलवार, तीर, धनुष आदि लेकर विवाह अथवा त्योहार के अवसरों पर बगैर किसी वाद्य यंत्र के साथ यह नृत्य करते हैं। गरासिया द्वारा किए जाने वाले किस नृत्य में वाद्य यंत्रों का प्रयोग नहीं होता है? वालर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस जनजाति में वालर लोक नृत्य लोकप्रिय है? गरासिया। ऑप्शन तीन गरासिया। प्रसिद्ध राजस्थानी लोक नर्तकी गुलाबों का संबंध है कालबेलिया नृत्य से। कालबेलिया नृत्य से। राजस्थान का कौन सा नृत्य रूप 2010 में यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर सूची में सम्मिलित किया गया है?
कालबेलिया, कालबेलिया। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित नृत्य है कौन सा है? शेखावाटी से गिद्दर। शेखावाटी क्षेत्र में होली के अवसर पर किए जाने वाला यह पुरुषों द्वारा लोक नृत्य है। इस नृत्य में नर्तक पैरों में घूंघर व हाथों में एडी एंडिड लिए हुए गोले घेरे में खड़े रहते हैं। पेजन नृत्य किस क्षेत्र से संबंधित है? बागड़। राजस्थान के लोक नृत्यों का सिरमौर है घूमर नृत्य। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन सा लोक नृत्य केवल महिलाओं द्वारा किया जाता है? घूमर नृत्य। घूमर लोक नृत्य को संरक्षित करने और बढ़ावा देने के लिए राजस्थान में गणगौर घूमर नृत्य अकादमी स्थापित की गई। कब की गई ये बताना है। आंसर होगा उन्नीस सौ छियासी में, ऑप्शन दो उन्नीस सौ छियासी में। गिद्दर नृत्य किस अवसर पर किया जाता है? होली के अवसर पर। नृत्य जो केवल पुरुषों द्वारा किया जाता है, कच्छी घोरी। कच्छी घोरी शेखावाटी क्षेत्र में प्रचलित बांस और कागज से बनी घोरी के कारण इसे कच्छी घोरी नृत्य कहा जाता है। इस लोक नृत्य के साथ ताशे, झांझ और खरताल पहनकर सरगरा जाति के लोग बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मेव लोक नृत्य है जिसमें स्त्री व पुरुष दोनों भाग लेते हैं? रणबाजा नृत्य, रणबाजा नृत्य। राजस्थान का संकरिया नृत्य किससे संबंधित है? कालबेलिया से। ठीक है, कालबेलिया से। गरासिया जनजाति से संबंधित नृत्य शैली कौन सी है? आंसर होगा लूर, ऑप्शन बी आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य गुज्जर समुदाय से संबंधित है? चरी। कौन सा? चरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित भील समुदाय द्वारा कौन सा लोक नृत्य किया जाता है? आंसर होगा गैर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य महिलाओं द्वारा किया जाता है? चरी नृत्य। राजस्थान में भवाई नाट्य के जन्मदाता थे बाघाजी, बाघाजी। लोक नाट्य के रूप में पापूजी की फर अत्यंत लोकप्रिय है। पापूजी हैं आंसर होगा लोकनायक। बापूजी है जो लोकनायक है। लोक देवता पाबूजी ऊंटों के देवता के रूप में जाने जाते हैं। यह मान्यता है कि ऊंट जब अस्वस्थ होता है तो इनकी मनौती मांगने पर स्वस्थ हो जाता है। कहा जाता है मारवाड़ में सर्वप्रथम ऊंट लाने का श्रेय पाबूजी को है। ऊंट के स्वस्थ होने पर भोपा या भोपिया द्वारा पाबूजी की फर रावणहत्ता वाद्य के साथ गाई जाती है। राजस्थान के किस शहर में होली के दौरान रम्मत का आयोजन किया जाता है? बीकानेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत पीर शाह अली और तुकनगीर ने 400 साल पहले मेवाड़ में किस ख्याल की रचना की? तुर्रा कलंगी ख्याल। तुर्रा कलंगी ख्याल की। रम्मत है एक लोक नाट्य। रम्मत लोक नाट्य वस्तुतः संगीत नाट्य है जो ऐतिहासिक एवं पौराणिक तथ्यों के आधार पर काव्य रचनाओं के माध्यम से अभिनीत किया जाता है। निम्नलिखित में से राजस्थान के किस क्षेत्र से अली बख्शी ख्याल संबंधित है? अलवर। अली बख्शी ख्याल, यह ख्याल अलवर जिले में प्रचलित है। इस शैली के प्रवर्तक अली बख्शी जी थे। नाता है रिश्तों का एक नाम। नाता राजस्थान में प्रचलित पुनर्विवाह की प्रथा जिसमें सहमति के आधार पर पत्नी अपने पति को छोड़कर बिना किसी औपचारिक रस्मों के किसी अन्य पुरुष के साथ रह सकती है। खालसा पंथ की स्थापना किसने की? गुरु गोविंद सिंह ने। मृतक को शमशान ले जाने के लिए प्रयुक्त बांस या लकड़ी की अर्थी को कहा जाता है बैकुंठी। बैकुंठी। राजस्थान में प्रचलित प्रथा मृत्यु भोज को कहते हैं मौसर। मौसर। मौसर क्या है? मृत्यु भोज की प्रथा। मृत्यु भोज की प्रथा। वायोवृद्धों के देहावासन पर शमशान ले जाते समय रास्ते में अर्थी पर पैसे फेंके जाते हैं, उसे कहते हैं बखेर। क्या कहा जाता है? बखेर। शाहपुरा में जिस संप्रदाय की पीठ स्थित है वह है राम स्नेही संप्रदाय। राम स्नेही संप्रदाय। पर्यावरण चेतना जैसी आधुनिक शब्दावली का महत्व बहुत पहले ही किस संत ने जान लिया था? संभोजी। ठीक है, संभोजी। संभोजी संत संभेश्वर, इसका जन्म नागौर जिले के पीपासर गांव में भद्रपार कृष्णा अष्टमी को 1508 को पंवर वंशीय राजपूत लोहट व हंसा देवी के यहाँ हुआ। इनके गुरु गोरखनाथ थे। पर्यावरणीय वैज्ञानिक कहला उपनाम से प्रसिद्ध ये संत श्री कृष्ण के अवतार माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संभोजी के अनुयायी किस रूप में जाने जाते हैं? विश्नोई। किस रूप में? विश्नोई। संभाथल धोरा स्थित है बीकानेर जिले में। बीकानेर जिले में। बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक गुरु जम्भेश्वर से संबंधित मुख्य स्थान है मुकाम। मुकाम। संत धन्ना का जन्म किस जिले में हुआ था? टोंक जिले में। टोंक जिले में। राजस्थान के वे संत कौन हैं जो राजस्थान छोड़कर बरस बनारस गए और रामानंद के शिष्य बन गए? धन्ना। कौन थे? धन्ना। जाट परिवार में जन्मे धन्ना रामानंद के शिष्य थे जो राजस्थान छोड़कर बनारस गए थे। रामसा पीर के नाम से प्रसिद्ध संत का सही नाम क्या है? बाबा रामदेव। बाबा रामदेव। नेजा है रामदेव जी की पचरंगी पताका। रामदेव जी की पचरंगी पताका। नागला पीठ किस संप्रदाय से संबंधित है? लाल दासी संप्रदाय। लाल दासी संप्रदाय। नारी संत दयाबाई शिष्या थी संत चरणदास की। संत चरणदास की। निम्नलिखित में से कौन सी रचना मीराबाई की है? पदावली। कौन सी रचना? पदावली। राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल है नाथ द्वारा। नाथ द्वारा। संत मावजी का संबंध है डूंगरपुर से। निम्नलिखित में से कौन विश्नोई संप्रदाय का संस्थापक था? संभोजी, जाम्भोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत भूरीबाई अलख का कार्य क्षेत्र था मेवाड़। संत मीराबाई का जन्म स्थल कुकरी वर्तमान में राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये बताना है। आंसर होगा पाली। पाली जिले में स्थित है। दासी मत का संबंध किससे है? मीरा से। प्रसिद्ध भक्त कावित्री मीरा के पति का नाम था राजकुमार भोजराज। राजकुमार भोजराज।
नेक्स्ट है, संत दरियावजी द्वारा राम स्नेही संप्रदाय की शाखा कहाँ स्थापित की गई है? आंसर होगा रैन में। संत पीपा की गुफा कहाँ है? ये बताना है। संत पीपा की गुफा कहाँ है? आंसर होगा टोडा। पीपा जी की गुफा टोडा ग्राम टोंक जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से दादूपंथी संत कौन है? रजबजी। रजबजी। दादू दयाल के उपदेश दादू वाणी व सत्संग अलख दारिबा कहलाता है। बावन शिष्य बावन स्तंभ कहलाते हैं। इनमें सुंदरदास व रज्जब जी प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीब दास जी, संत दास जी, जगन्नाथ जी, माधवदास जी आदि संतों का संबंध किस संप्रदाय से माना जाता है? आंसर होगा ऑप्शन ए दादू पंथ, दादू पंथ से। जाम्भोजी ने समराथल धोरा बीकानेर में विश्नोई संप्रदाय की स्थापना की। इस संप्रदाय के अनुयायी कितने नियमों का पालन करते हैं? कितने नियम? उनतीस नियम का पालन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखमादेसर, पुनरासर, मालासर किस संप्रदाय की उपपीठे हैं? जसनाथ जी संप्रदाय, जसनाथी संप्रदाय। नेक्स्ट है, ज्ञान समुद्र, बावनी, रामची, अंटक नामक कृतियों का संबंध किस संत से है? सुंदरदास। नेक्स्ट है, पीर फर्रुखुद्दीन बाबा जी मजार किस नदी के तट पर स्थित है? माही नदी के तट पर। दादू पंथ की प्रमुख पीठ स्थित है कहाँ स्थित है ये बताना है। आंसर होगा नारायणा, नारायणा, नारायणा में। ठीक, ऑप्शन फोर नारायणा। नारायणा जयपुर में दादू ने अपना अंतिम समय बिताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात कब किया? ये बताना है। आंसर होगा उन्नीस सौ उनचास में, ऑप्शन फोर उन्नीस सौ उनचास में। अणुव्रत का प्रारंभ आचार्य तुलसी द्वारा एक मार्च उन्नीस सौ उनचास में राजस्थान के सरदार, सरदार शहर कस्बे में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शासक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित थे? गागरौन से। कहाँ से? गागरौन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। प्रयोगशाला सहायक 2016 में पूछ लिया गया है, इंपॉर्टेंट है, अभी भी सहायक का एग्जाम होने वाला है। देखिए पहला है शेख हमीउद्दीन मुट्ठे महावली, ठीक है, स्थान इधर दिया गया है, इसका होगा गागरौन। मौलाना जियाउद्दीन जयपुर, शेख नजमुद्दीन Fatehpur, Sheikh Baba Ishaq Khatu. Option A correct answer होगा। कौन सा दादू पंथ का उपसंप्रदाय नहीं है? सतनामी। अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की? लाल गिरी ने। मुगल सम्राट अकबर द्वारा जिस संत को फतेहपुर सीकरी आमंत्रित किया गया था वह था दादू दयाल। आमेर नरेश भगवान दास के माध्यम से दादू जी की भेंट फतेहपुर सीकरी की यात्रा के दौरान पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर से हुई। राजस्थान का वह कौन सा संत है जिसने फतेहपुर सीकरी में अकबर से भेंट की थी? दादू दयाल। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन को राजस्थान में फैलाने वाले थे दादू जी। नाथ संप्रदाय के केंद्रीय मठ की स्थापना किस स्थान पर हुई थी? जोधपुर में। पूर्व मध्य काल में जब शाक्त संप्रदाय तांत्रिकों सिद्धों आदि से बदनाम हो गया तब नाथ मुनि ने शैव संप्रदाय के नए रूप नाथ संप्रदाय की स्थापना की। नाथ संप्रदाय की प्रधान गद्दी जोधपुर के महामंदिर में स्थित है। आंसर होगा जोधपुर। राजस्थान में शैव को मानने वाली रियासत कौन सी है? जोधपुर रियासत। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय निर्गुणोपासक नहीं है? नाथ। पशुपति संप्रदाय का संस्थापक कौन था? लकुलिस। लकुलिस, ठीक है। नेक्स्ट है, जसनाथी संप्रदाय की उत्पत्ति राजस्थान के किस रियासती राज्य में हुई? बीकानेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ स्थित है सलेमाबाद में। परशुराम निम्बार्क या सनकादि संप्रदाय की प्रधान पीठ सलेमाबाद अजमेर में स्थित है। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती के गुरु थे। आंसर होगा हजरत शेख उस्मान हारूनी। हजरत शेख उस्मान हारूनी। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती हजरत शेख उस्मान हारूनी के शिष्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए प्रयोगशाला सहायक, कनिष्ठ अनुदेशक और इधर A C F F R O में पूछ दिया गया है हाल ही में। पहला है जसनाथी, जसनाथ जी संप्रदाय, और इधर स्थान पूछा गया है कहाँ पे है, ठीक। एक का होगा ऑप्शन फोर, जसनाथ जी कतरियासर बीकानेर। शीतला माता, शीतला माता चाकसू जयपुर। जाम्भोजी, जाम्भोजी का होगा मकाम मुकाम, ठीक है, नोखा, मुकाम नोखा। जीन माता, जीन माता का होगा ऑप्शन एक रेवासा सीकर में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। कृषि अधिकारी कृषि विभाग में 2021 में पूछा गया है। संत है, इसके बाद जाति, ठीक, इसी प्रकार से दिया गया है। देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन जो अरेंज किया गया है कुछ गड़बड़ है। यहाँ पे ए बी सी नीचे में देता तो अच्छा रहता, सी डी इधर देता तो मिलाने में थोड़ा इसमें परेशानी है, फिर भी देख लेते हैं। फर्स्ट है ए में संत है जस, जसनाथ, किस जाति के थे? तो जाट, ठीक, जाट जाति के। बी में है लालदास, लालदास जो थे मेव जाति के थे। सी में है रज्जब, रज्जब जो है पठान थे। और डी में है बखना, यहाँ है ना बखना, ये जो है यहाँ पे जाति है मिरासी जाति के थे, ठीक है। क्वेश्चन अरेंज अच्छा से नहीं किया गया है इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक थे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट देखिए कितना बार पूछ लिया गया है हाल ही में। निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक संत हरिदास थे। संत हरिदास जी का जन्म नागौर जिले के काप कापरोड नामक स्थान पर हुआ। ये संत बनने से पहले डकैती का कार्य करते थे। एक महात्मा के संपर्क में आने से इनका हृदय परिवर्तित हो गया। हरिदास जी द्वारा स्थापित संप्रदाय निरंजनी संप्रदाय कहलाता है। हरिदास जी स्मृति में नागौर जिले के गाढ़ा नामक स्थान पर प्रतिवर्ष मेला भरता है। हरिदास जी की वाणी मंत्र राज प्रकाश एवं श्री हरि पुरुष नामक ग्रंथ में संग्रहित है। इस संप्रदाय के गृहस्थ अनुयायियों को घरवारी व विरक्तों को निहंग कहा जाता है। सहजोबाई का गुरु कौन था? चरणदास। सहजोबाई का गुरु कौन था? चरणदास। नेक्स्ट टॉपिक है लोक देवता से रिलेटेड जितना मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है उसको देखेंगे जो प्रीवियस ईयर का है। नेक्स्ट है लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी कहाँ स्थित है? कहाँ है? बूंदी में। बूंदी स्थित बांसी दुगारी तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांव-गांव खेजरी गांव-गांव गोगा कहावत में जिस संत का संबोधन है वे किस जिले में जन्मे? ये बताना है। चूरू में।
गोगा जी का प्रमुख मेला गोगा मेरी हनुमानगढ़ में भरता है, जबकि दूसरा मेला कहाँ भरता है ये बताना है। आंसर होगा गोगा जी की औल्डी संचौर में। गोगा नवमी कहा जाता है भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की नवमी को। राजस्थान में सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोक देवता माने जाते हैं तेजाजी। तेजाजी जाटों के आराध्य देव तेजाजी की मान्यता परम गौरक्षक एवं गायों की मुक्तिदाता, कला एवं बाला के देवता एवं कृषि कार्य के उपकरण देवता के रूप में तेजाजी को माने जाते हैं। राजस्थान का वह लोक देवता जिसने महमूद गजनवी से युद्ध किया, आंसर होगा गोगा जी। इन्होंने महमूद गजनवी से युद्ध किया था। इन्होंने अपने मौसेरे भाई अर्जन सुरजन तथा उनकी सहायता कर रहे मुसलमानों से गायों को मुक्ति कराने के लिए किए गए संघर्ष में अपने प्राणों की आहुति दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक देवता गोगा जी का थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे बनाए जाते हैं? खेजड़ी पेड़ के नीचे। गोगा जी के थान खेजड़ी वृक्ष के नीचे होते हैं, जहां मूर्ति स्वरूप एक पत्थर पर सर्प की आकृति अंकित होती है। नेक्स्ट है, तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल कहाँ पर है? पर्वतसर में। तेजाजी की स्मृति में प्रतिवर्ष भाद्रपद शुद्धि दशमी, जिसे तेजा दशमी भी कहा जाता है, को नागौर के पर्वतसर में मेला भरता है। क्षेत्रपाल राजस्थान की संस्कृति में एक महत्वपूर्ण पहलू रहा है ग्राम देवता के रूप में, ग्राम देवता के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरिया बाबा आराध्य देवता है गोरवार के मीनाओं के। भूरिया बाबा गोमतेश्वर महादेव का मंदिर अरावली पर्वतमाला के गोरवार क्षेत्र में सुकरी नदी के दाहिने किनारे पर स्थित है। बाड़मेर जिले में तिलवारा गांव में स्थित मंदिर किस लोक देवता से संबंधित है? मल्लीजी नाथ, मल्लीनाथ जी, ऑप्शन फोर मल्लीनाथ जी। मल्लीनाथ जी पशु मेला तिलवारा बाड़मेर में प्रतिवर्ष चैत्र माह में भरता है। भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की पर पर डाक टिकट जारी किया है?
देवनारायण जी। देवनारायण जी की फर गुर्जर भोपे द्वारा गाई जाती है। यह सबसे पुरानी सर्वाधिक चित्रांकन व सर्वाधिक लंबी गाथा वाली फर है, जिसे, जिसके चित्रांकन में सर्प पर चित्र तथा इनकी घोड़ी लीलागर को हरे रंग से चित्रित किया जाता है। दो सितंबर उन्नीस सौ बिरानवे को देवनारायण की फर पर पाँच रुपये का डाक टिकट जारी किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी लोक गीतों में गाए जाने वाला नेतल का भारता किस लोक देवता के संदर्भ में है? रामदेव। रामदेव जी का विवाह अमरकोट के राजा दलजी सोढ़ा की पुत्री नेतलदे, निहालदे भी कहा जाता है उसे, के साथ हुआ था। किस लोक देवता की ख्याति चार हाथों वाले देवता के रूप में हुई? वीर कल्लाजी। वीर कल्लाजी। अकबर के विरुद्ध चित्तौड़गढ़ आक्रमण के समय कौन से लोक देवता युद्ध करते हुए मारे गए? वीर कल्लाजी। राजस्थान के किस लोक देवता के माता पिता का नाम हंसा देवी और लोहट जी था? जाम्भोजी। जाम्भोजी। सांथू गांव में किस लोक देवता का विशाल मंदिर जहां प्रतिवर्ष भदवा सुदी नवमी को मेला लगता है? फताजी। फताजी। निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के लोक देवता नहीं है? नामदेव जी। नेक्स्ट है, गोगा जी का मेला किस माह में भरता है? भाद्रपद में। भाद्रपद में। नेक्स्ट है, तेजा जी के जन्म स्थल का नाम है खरनाल। तेजा जी का जन्म स्थल खरनाल नागौर है। तेजा जी कृषि कार्यों का उपकरण देवता, काला और बाला का देवता है। जिला जिसमें लोक देवता रामदेव की समाधि अवस्थित है, जैसलमेर। संत बापूजी के शिष्य मुख्यतः हैं रेवारी। पाबूजी का अवतार माना जाता है लक्ष्मण का। पाबूजी का उपनाम लक्ष्मण का अवतार, ऊंटों का देवता, प्लेग रक्षक देवता। कामरिया पंथ के प्रवर्तक देव कौन से हैं? रामदेव जी। जाहर पीर के नाम से कौन से लोक देवता को जाना जाता है? गोगा जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, देखिएगा। देवनारायण जी का मुख्य मंदिर कहाँ अवस्थित है? ये जेएन मैकेनिकल 2020 में पूछा गया है। आसिंद में। कहाँ है? आसिंद में। देवनारायणी जी के पूरा स्थल आसिंद, भीलवाड़ा, जोधपुरिया गांव टोंक, देहमाली, पुष्कर में स्थित है। नेक्स्ट टॉपिक है लोक देवियाँ। अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है? जिलानी माता। जिलानी माता।
नेक्स्ट है, कैला देवी मंदिर स्थित है करौली में। कैला देवी करौली, यहाँ स्थित दिव्य मंदिर का निर्माण नरेश गोपाल सिंह ने करवाया। मंदिर के सामने प्रांगण में गणेश जी व भैरव जी की मूर्तियां हैं, जिन्हें प्राकृतिक ब्रज भाषा में लांगुरिया कहते हैं। गुजरों में अधिक मानी जाने वाला इस देवी के मंदिर की मुख्य विशेषता कनक दंडवत है। इनके भक्त इनकी आराधना में प्रसिद्ध लांगुरिया गीत गाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करौली क्षेत्र में कैला देवी की आराधना में गाए जाने वाला गीत कौन सा है? लांगुरिया गीत। नेक्स्ट है, जैसलमेर के नरेश कुल देवी के रूप में निम्न में से किस देवी की पूजा करते थे? स्वागिया देवी, स्वागिया देवी की पूजा। नेक्स्ट है, आशापुरा माता किस वंश की कुल देवी है? चौहान वंश की। आशापुरा माता जालोर से 40 किलोमीटर दूर मोदरा स्थित आशापुरी माता का मंदिर महिषासुर मर्दानी महा महोदरी माता एवं मोदरा माता के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। जालौर के सोनगरा चौहानों जी की जो शाखा नाडोल से उठकर आई थी, उनकी ये कुल देवी थी। नेक्स्ट है, आमेर में शीला देवी का मंदिर बनवाया गया था मानसिंह के द्वारा। मानसिंह के द्वारा। किस देवी को कभी मांस का भोग नहीं लगाया गया? कैला देवी। सांभर झील में निम्न में से किस देवी का मंदिर स्थित है? शाकंभरी देवी। जयपुर के पास सांभर झील में अवस्थित शाकंभरी देवी का मंदिर प्रसिद्ध है। इसके अतिरिक्त शाकंभरी शक्तिपीठ का मंदिर सीकर की पहाड़ियों में स्थित है। जीन माता कौन से राजपूत वंश की कुल देवी हैं? चौहान वंश के। जीन माता इन्हें चौहान की कुल देवी, शेखावाटी क्षेत्र की लोक देवी देवी, मधुमक्खियों की देवी के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म धुंधा गांव में हुआ। इसके मंदिर का निर्माण पृथ्वीराज चौहान प्रथम के समय हट्टर द्वारा वर हर्ष की पहाड़ी पर करवाया गया। यहाँ ढाई प्याले शराब चढ़ती है। वह पहले बकरे की बलि दी जाती थी। वर्तमान के समय में केवल बकरे के कान चढ़ाते हैं। हर्ष पर्वत के निकट काजल शिखर पर जीन माता के भाई हर्ष भैरू का थान है। प्रतिवर्ष चैत्र व आश्विन नवरात्रों में मेला भरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के लोक साहित्य में किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? जीन माता।
ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, देख सकते हैं आप कितना बार पूछ दिया गया है। जोधपुर के राठौर की देवी जिसकी अठारह भुजाएं हैं, कौन सा है? आंसर होगा नागचेनी माता। नागचेनी माता, सॉरी नागनेची माता। जोधपुर के राठौरों की देवी नागनेची माता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी विख्यात लोक देवी का संबंध चूहों से है? करनी माता। बीकानेर के राठौर की आराध्य देवी व चारण जाति की इस कुल देवी का मंदिर बीकानेर के देशनोक नामक स्थान पर स्थित है। करनी माता चूहों की देवी के रूप में भी जानी जाती है। करनी माता के बचपन का नाम रिद्धिबाई था, जो कालांतर में करनी अर्थात अनादि शक्ति स्वरूप करा माता की देवी हो गया। इस मंदिर में पाए जाने वाले सफेद चूहा कावा कहलाता है। गौ रक्षा व सिद्धियों के कारण इन्हें देवत्व प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजसमंद झील में किस लोक देवी का स्थान मंदिर है? घेवर माता। नेक्स्ट है, जैसलमेर के भाटी राजपूत जिस देवी की पूजा नहीं करते हैं वह कौन से है? आंसर होगा करनी माता। जैसलमेर के भाटी राजपूत वंश की कुल देवी आवर हिंगलाज माता है। बीकानेर के राठौर की कुल देवी करनी माता है। निम्नलिखित में से किस लोक देवी को थार की वैष्णवो देवी कहा जाता है? तानोट माता को। तानोट माता जैसलमेर थार की वैष्णवो देवी व सेना के जवानों की देवी रुमाल वाली देवी भी कहते हैं तनोट माता को। नेक्स्ट टॉपिक है राजस्थान के प्रमुख मेले, जिसमें पहला है मरु महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? जैसलमेर में। मरु महोत्सव जैसलमेर में मनाया जाता है। राजस्थान सरकार द्वारा जनवरी फरवरी माह में मरु महोत्सव जैसलमेर में मनाया जाता है। तेजाजी का मेला कहाँ आयोजित होता है? पर्वतसर नागौर में। पर्वतसर नागौर में। आय की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा पशु मेला वीर तेजाजी पशु मेला पर्वतसर नागौर में है। अजमेर में प्रतिवर्ष उर्स का मेला किस समय लगता है? प्रतिवर्ष पहली रजब से छह रजब तक। प्रसिद्ध तीर्थ स्थल गलियाकोट किस नदी के किनारे स्थित है? माही नदी के किनारे। माही नदी के किनारे। बोहरा समाज का उर्स कहाँ भरता है, ये बताना है।
गलियाकोट में। आंसर तीन, गलियाकोट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रसिद्ध पुष्कर मेला किस माह में लगता है? नवंबर माह में। पुष्कर मेला पुष्कर में कार्तिक मास की एकादशी से पूर्णिमा तक विशाल मेले का आयोजन किया जाता है। संभवतः यह राज्य का सबसे बड़ा पशु मेला है। प्रसिद्ध घोटिया अंबा का मेला राजस्थान के किस जिले से संबंध है? बांसवाड़ा। घोटिया अंबा का मेला चैत्र अमावस्या को बांसवाड़ा में भरता है। इसे आदिवासियों का दूसरा कुंभ कहते हैं। पुष्कर मेला किस तिथि को संपन्न होता है? कार्तिक पूर्णिमा। कार्तिक पूर्णिमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासियों का कुंभ कहा जाने वाला बेनेश्वर मेला किस जिले में लगता है? डूंगरपुर में। सोम, जाखम एवं माही नदी के संगम पर बहने वाला आदिवासियों का कुंभ, भीलों का कुंभ, बागर का पुष्कर, बागर का कुंभ, बागर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला बेनेश्वर मेला डूंगरपुर में लगता है। नोहर तहसील हनुमानगढ़ में कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? गोगा जी का मेला। गोगा जी का मेला। गोगा मेरी, गोगा जी के समाधि स्थल गोगा मेरी में प्रतिवर्ष भाद्रपद कृष्ण नवमी को विशाल मेला भरता है। बाबू महाराज का मेला किस जिले में भरता है? धौलपुर में। बारी धौलपुर में बाबू महाराज का मेला भाद्रपद शुक्ल एकादशी को भरता है। कैला देवी का मेला कब लगता है? चैत्र शुक्ल पक्ष को। चैत्र शुक्ल पक्ष को कैला देवी करौली से 25 किलोमीटर दूर त्रिकुट पर्वत पर काली सिंध नदी के किनारे स्थित कैला देवी का श्वेत संगमरमर से बना आकर्षक मंदिर राजपूत वास्तुकला का अनुपम नमूना है। यह चैत्र माह की शुक्ल पक्ष की अष्टमी को चौरासी भोग के दर्शन के निमित्त विशाल मेला भरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलायत का वार्षिक मेला राजस्थान के किस शहर में आयोजित किया जाता है? बीकानेर में। कोलायत बीकानेर से लगभग इक्यावन किलोमीटर दूर स्थित कोलायत महर्षि कपिल सांख्य दर्शक की प्रणेता की तपोभूमि है। कोलायत का सरोवर तथा इसके बावन घाटों के साथ ही पास में बने पांच मंदिर दर्शनीय हैं। यहाँ पर प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा को विशाल मेला लगता है। नेक्स्ट है, सीताबारी का मेला सहरिया जनजाति का कुंभ जहाँ लगता है वह है केलवाड़ा बारा। केलवाड़ा बारा। नेक्स्ट है, मेला और माह सुमेलित करना है। मेला है पुष्कर। पुष्कर जो है किस माह में लगता है ये बताना है। पुष्कर मेला, पुष्कर मेला जो है कार्तिक में लगता है। जीन माता का मेला चैत्र में लगता है। भर्तृहरि, भर्तृहरि का मेला जो है भाद्रपद में लगता है और डिग्गी जो है श्रावण में लगता है। आंसर हो जाएगा एक करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन सम्मिलित कीजिए। देवनारायण मेला कब लगता है ये बताना है। देवनारायण मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को, रामदेव जी मेला भाद्रपद शुक्ल तृतीया को, वीर फताजी मेला वीर फताजी मेला भाद्रपद शुक्ल नवमी को और तेजाजी का मेला भाद्रपद शुक्ल दशमी को लगता है। आंसर एक करेक्ट है। नेक्स्ट है, कल्याण जी का मेला कहाँ आयोजित होता है? डिग्गी में। कल्याण जी मेला डिग्गी मालपुरा टोंक में भरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर ऊंट त्योहार के महीने में मनाया जाता है, किस महीने में? जनवरी महीने में। बीकानेर ऊंट त्योहार जनवरी महीने में मनाया जाता है। रणथंभौर का प्रसिद्ध मेला आयोजित होता है भाद्रपद शुक्ल चतुर्दशी को। गणेश जी का त्रिनेत्र मंदिर सवाई माधोपुर के पास स्थित। इस मंदिर में श्री गणपति के मात्र मुख की पूजा होती है। भाद्रपद शुक्ल की चतुर्थी गणेश चतुर्थी को यहाँ प्रतिवर्ष ऐतिहासिक एवं संभवतः देश का सबसे प्राचीन गणेश मेला भरता है। नेक्स्ट है, भगवान शिव को समर्पित शिवार के मेले का आयोजन राजस्थान के किस जिले में होता है? सवाई माधोपुर में। शिवार सवाई माधोपुर भारत का बारहवीं ज्योतिर्लिंग श्री घुष्मेश्वर ईसरदा के पास शिवार में अवस्थित है। यहाँ प्रतिवर्ष शिवरात्रि के अवसर पर विशाल मेला का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलायत का वार्षिक मेला राजस्थान के किस शहर में आयोजित किया जाता है? बीकानेर में। जांगल प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कपिल मुनि का मेला कार्तिक पूर्णिमा को भरता है कोलायत बीकानेर में। अजमेर जिला का कौन सा स्थान कोरामार होली उत्सव हेतु प्रसिद्ध है? भिनाई। भिनाई। यहाँ पे व्याख्या दिया गया है विभिन्न जिलों में होली के रंग। लठमार होली श्री महावीर जी करौली, पत्थरमार होली बाड़मेर, कोरामार होली भिनाई अजमेर, अंगारों की होली केकरी अजमेर, गोबर के कंठों की होली गलियाकोट डूंगरपुर, पत्थरों से होली खेलने की परंपरा भीलूरा गांव डूंगरपुर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सीताबाड़ी का मेला आयोजित किया जाता है? हाड़ौती क्षेत्र में। हाड़ौती प्रदेश का सबसे बड़ा मेला सहारिया जाति का कुंभ मेला सीताबाड़ी का मेला बारा।
डॉट डॉट को मूल रूप से मांड महोत्सव के रूप में जाना जाता है। मारवाड़ को। जोधपुर के फेमस मारवाड़ महोत्सव नृत्य संगीत का वार्षिक महोत्सव जिसे मांड महोत्सव के रूप में जाना जाता है। इस महोत्सव का आयोजन हर साल आश्विनी महीने, आश्विन महीने सितंबर या अक्टूबर में आयोजित किया जाता है। इस महोत्सव का आयोजन प्रसिद्ध उम्मेद भवन पैलेस मंडोर और मेहरानगढ़ किले में होता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में पतंग महोत्सव डॉट के महीने में मनाया जाता है, जनवरी महीने में। नेक्स्ट है, राजस्थान में वार्षिक शीतकालीन उत्सव मनाया जाता है माउंट आबू में। राजस्थान के किस शहर में प्रत्येक वर्ष विश्व प्रसिद्ध उर्स का आयोजन किया जाता है? अजमेर में। नेक्स्ट टॉपिक आता है त्योहार। राजस्थान के त्योहार से जितना भी क्वेश्चन पूछ दिया गया है उसको पढ़ेंगे, जिसमें पहला है, राजस्थान में त्योहारों का आगमन किस त्योहार से माना जाता है? श्रवण तीज। श्रवण तीज। राजस्थान में त्योहारों का आरंभ तीज से होता है और समापन गणगौर से होता है। कहा भी गया है, तीज त्योहारी बावरी ले डूबी गा गणगौर। तीज त्योहार बावरी ले डूबी गणगौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिजरी सन का पहला महीना कौन सा है? मुहर्रम। मुसलमानों के किस त्योहार के दिन ताजिए निकाले जाते हैं? मुहर्रम के दिन। नेवालों की पूजा किस दिन की जाती है? निडरी नवमी को। निडरी नवमी के दिन। निडरी नवमी सर्पों के आक्रमण से बचने के लिए श्रावण नवमी को नेवलों की पूजा की जाती है, जिसे निडरी नवमी कहते हैं। करवा चौथ व्रत मनाया जाता है कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को, कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में बड़ी तीज मनाई जाती है भाद्र कृष्ण तृतीया को। बड़ी तीज राजस्थान में भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की तृतीया को बड़ी तीज मनाई जाती है। इसे बूढ़ी तीज, सतवा तीज, सातुरी तीज व कजरी तीज भी कहा जाता है। इस दिन स्त्रियां व्रत रखती है और चंद्र उदय होने पर अर्घ देकर सातु का भोजन करती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातुरी तीज का पर्व मनाया जाता है कब? तो भाद्रपद कृष्ण तृतीया को सातुरी तीज पर्व मनाया जाता है। नेक्स्ट है, छोटी तीज का त्योहार हिंदू पंचांग के अनुसार किस माह में मनाया जाता है? श्रावण में। छोटी तीज श्रावण में।
नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रत्येक वर्ष के चैत्र मास में गणगौर पूजन उत्सव दिवस की तिथि है शुक्ल पक्ष तृतीया, शुक्ल पक्ष तृतीया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम संवत पंचांग के अनुसार शीतला अष्टमी किस दिन मनाई जाती है? यह बताना है। आंसर होगा चैत्र कृष्णा अष्टमी को, चैत्र कृष्णा अष्टमी को शीतला अष्टमी मनाई जाती है। नेक्स्ट है, वैशाख शुक्ल तृतीया और श्रावण कृष्ण पंचमी को कौन से त्योहार पड़ते हैं? आखा तीज और नागपंचमी, आखा तीज और नागपंचमी। नेक्स्ट टॉपिक है वेशभूषा परिधान से रिलेटेड। पहला है लप्पा लप्पी किरण एवं बाकरी, यह सब हैं गोटे के भिन्न भिन्न प्रकार, गोटे के भिन्न भिन्न प्रकार। नेक्स्ट है राजस्थान में पोमचा कहते हैं महिलाओं की ओढ़नी विशेष को पोमचा कहा जाता है। पोमचा को बोलचाल भाषा में कहा जाता है पीला। नेक्स्ट है दुतई, गदर, कानू एवं मिर्जाई किससे संबंधित हैं? आखिरी से, आखिरी से। नेक्स्ट, मदील एक प्रकार का पगड़ी है, मदील एक प्रकार का पगड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेमांद आभूषण पहना जाता है? आंसर होगा सिर पर। निम्नलिखित में से कौन सा आभूषण कान पर पहना जाता है? Twenty, twenty. चोप नामक आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? नाक पर। नेक्स्ट है राजस्थान में कहाँ पर प्रसिद्ध मीनाकारी गहने बनाए जाते हैं? जयपुर में। नेक्स्ट है तारकशी के आभूषण के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? नाथ द्वारा। चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? गर्दन पर। महिलाएं नथ धारण करती हैं नाक में। नथ नाक के बाएं नथुने को छेद कर पहना जाने वाला सोने के तार के से बना मोटा छल्ला जिसमें मोर आदि की आकृति बनाई जाती है, नथ कहलाती है। नेक्स्ट है तिमनिया नामक आभूषण पहना जाता है गले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है मा मादलिया पहना जाता है गले में। दामना नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? हाथ में। नेक्स्ट टॉपिक है दुर्ग। किस दुर्ग को अबुल फजल ने बख्तरबंद दुर्ग कहा है? रणथंभौर किला को।
नेक्स्ट, हमीर रासो के अनुसार रणथंभौर किले का प्रारंभिक नाम क्या था? रणस्तंभपुर। रणस्तंभपुर। रणथंभौर का किला, रणथंभौर का प्राचीन नाम रंतपुर, रण की घाट, रण की घाटी में स्थित नगर था। रण उस पहाड़ी का नाम है जो इस दुर्ग से कुछ नीचे स्थित है तथा थंब उस पहाड़ी का नाम है जिस पर यह दुर्ग स्थित है। इसी वजह से दुर्ग का नाम रणथंभौर पड़ा। अठारहवीं शताब्दी में जगत या जयंत द्वारा निर्मित यह किला सुरक्षात्मक दृष्टि से अद्वितीय स्थान पर रहता है, रखता है। यह विशाल पर्वत पर स्थित होते हुए भी कुछ भी दूर से दिखाई नहीं देता, जबकि इसके ऊपर से शत्रु को आसानी से देखा जा सकता है। 1301 ईस्वी में यहाँ पर राणा हम्मीर द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के बीच युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भटनेर का किला स्थित है हनुमानगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जूनागढ़ किले का पुराना नाम निम्नलिखित में से कौन सा था? चिंतामणि। जूनागढ़ किला बीकानेर का किला लाल पत्थरों से बने दस सौ अठहत्तर गज की परिधि में फैले इस भव्य किले का निर्माण राजा राय सिंह ने करवाया था। वस्तुतः बीकानेर के पुराने गढ़ की नींव राव बीकाजी ने चौदह सौ पचासी ईस्वी में रखी। इसे जमीन का जेवर एवं चिंतामणि दुर्ग भी कहा जाता है। यहाँ जयमाल व पत्ता की गजारूढ़ मूर्तियां स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाला किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? अलवर में। बाला दुर्ग अलवर ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण इस किले को हसन खां मेवाती ने 1550 ईस्वी में बनाया था। यह गिरी दुर्ग आंख वाला किला भी कहलाता है। 244 साल पहले राव राजा प्रताप सिंह ने बिना युद्ध लड़े किले पर कब्जा कर लिया और अलवर में अलवर बसाया। तब से किले पर कभी युद्ध नहीं लड़ा गया, इसी कारण इसे बाला यानी कुंवारा किला नाम मिला। ज्ञातव्य है कि यह यहाँ मुगल बादशाह बाबर एक रात के लिए ठहरे थे। निम्नलिखित में से राजस्थान के किस दुर्ग को चिड़ियाटूक के नाम से भी जाना जाता है? मेहरानगढ़ दुर्ग। मेहरानगढ़ दुर्ग को। नेक्स्ट है, कटारगढ़ दुर्ग का हिस्सा है कुंभलगढ़ दुर्ग। कुंभलगढ़ के दुर्ग की प्रमुख विशेषता इसमें एक और दुर्ग गढ़ के सबसे ऊपरी भाग स्थित है, जो सीधा चढ़ाई के कारण कटारगढ़ कहलाता है। अतः अंत दुर्ग मेवाड़ की आंख कहलाता है। इसी अंतः दुर्ग में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ। कटारगढ़ कुंभा का निवास स्थान था। उदा ने यहीं मामादेव के कुंड के निकट कुंभा की हत्या की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, झालीबाग, बाबरी और मामादेव का कुंड निम्नलिखित में से किस दुर्ग में स्थित है? कुंभलगढ़ दुर्ग में। जल दुर्ग कहाँ है? काली सिंध एवं आहू नदी के संगम पर। काली सिंध एवं आहू नदी के संगम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दुर्ग में मीठे शाह की दरगाह स्थित है? गागरोन दुर्ग में। जल दुर्ग किस स्थान पर स्थित है? गागरोन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गागरोन का किला किस श्रेणी में आता है? जल दुर्ग के श्रेणी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का दूसरा सबसे पुराना किला कौन सा है? जैसलमेर का किला। जैसलमेर के किले का निर्माण राव जैसल द्वारा सन 1212 से 1219 ईस्वी सात वर्ष तक करवाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनारगढ़ दुर्ग है धावन दुर्ग। धावन मरुस्थल दुर्ग, यह दुर्ग चारों ओर रेत के ऊंचे टीले से घिरा होता है। उदाहरण जैसलमेर, बीकानेर व नागौर के दुर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनार का किला कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। सोनार का किला जैसलमेर में। सोनार का किला राव जैसल द्वारा पीले पत्थर से निर्मित जैसलमेर का किला जिसमें चूने का प्रयोग नहीं किया गया है। नेक्स्ट, स्वर्णगिरी किस किले को कहा जाता है? जालौर के किले को। स्वर्णगिरी जालौर के किले को कहा जाता है। गढ़बिठली दुर्ग है तारागढ़ अजमेर। गढ़बिठली तारागढ़ अजमेर। कोषवर्धन किले का प्रचलित नाम है शेरगढ़ का किला। कोषवर्धन किले का प्रचलित नाम शेरगढ़ का किला। नेक्स्ट है, कुंभलगढ़ किले किस जिले में स्थित है? राजसमंद में। राजसमंद जिले में स्थित कुंभलगढ़ को कुंभलमेर, कुंभपुर, कलममीर, मत्स्येंद्र एवं माहौर आदि नामों से भी जाना जाता है। कुंभा द्वारा अपने पति की स्मृति में जरगा पहाड़ी पर शिल्पकार मांडन द्वारा, ठीक, मांडन द्वारा निर्मित कटरागढ़ अंतःदुर्ग मेवाड़ की आंख कहलाता है। इस, इसी अंतःदुर्ग में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ। कटरागढ़ कुंभा का निवास स्थान था। दाऊद ने यहीं मामादेव के कुंड के निकट कुंभा की हत्या की। इस किले की ऊंचाई के बारे में अबुल फजल ने लिखा है कि यह इतनी बुलंदी पर बना हुआ है कि नीचे से ऊपर की ओर देखने पर सिर से पगड़ी गिर जाती है। कर्नल जेम्स टोड ने इस दुर्ग की तुलना एंटोस्कॉन से की है। कुंभलगढ़ दुर्ग के प्रमुख शिल्पी कौन थे? मंडन।
कुंभलगढ़ की दीवार की लंबाई है 36 किलोमीटर। कुंभलगढ़ दुर्ग 36 किलोमीटर लंबी दीवार से घिरा हुआ है। इसकी संपूर्ण प्राचीर इतनी चौड़ी है कि चार घुड़सवार एक साथ चल सकते हैं, इसलिए इसे भारत की महान दीवार भी कहते हैं। राजस्थान के किस किले में इस्लामी संत मलिक शाह का मकबरा स्थित है? जालौर के किले में। नेक्स्ट है, जूनागढ़ किले का पुराना नाम निम्नलिखित में से कौन सा था? चिंतामणि। किला और उसकी अवस्थिति वाले जिले का निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? आंसर होगा जूनागढ़ बूंदी, ये सही सुमेलित नहीं है। इति, इतिहास प्रसिद्ध सिवाना दुर्ग किस किले में स्थित, किस जिले में स्थित है? बाड़मेर में। सिवाना दुर्ग बाड़मेर। किस किले को तारागढ़ नाम से जाना जाता है? बूंदी का किला। तिलसमी तारागढ़ का किला बूंदी का किला राव बरसिंह के शासनकाल में तेरह सौ चौवन ईस्वी में निर्मित यह किला घने जंगलों वाली पहाड़ी पर स्थित है। मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? राव जोधा ने। मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण राव जोधा ने करवाया था। प्रसिद्ध लोहागढ़ किस जिले में स्थित है? भरतपुर में। लोहागढ़ भरतपुर किले का निर्माण 1733 ईस्वी में राजा सूरजमल द्वारा करवाया गया। यह अपनी विशिष्ट स्थापत्य शैली एवं अजेयता के कारण प्रसिद्ध है। इस किले के बाहर चारों ओर 100 फीट चौड़ी 60 फीट गहरी खाई है। इसमें पानी प्रवाहित होता रहता है तथा इसके बाहर चारों ओर मिट्टी से बनी ऊंची दीवारें हैं। राजस्थान का ऐतिहासिक जौहर किस किले में हुआ? चित्तौड़गढ़ में। 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के दौरान रतन सिंह की पत्नी पद्मिनी के नेतृत्व में राजपूत स्त्रियों ने जौहर किया। वह रतन सिंह के नेतृत्व में राजपूतों के, के, ने केसरिया किया। अलाउद्दीन का दरबारी कवि अमीर खुसरो ने अपनी कृति तारीख ए अलाई में इस आक्रमण का आंखों देख विवरण प्रस्तुत किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दुर्ग का प्रवेश द्वार नौलखा दरवाजा के नाम से जाना जाता है? रणथंभौर। रणथंभौर दुर्ग का प्रवेश द्वार। किस दुर्ग को यूनेस्को ने विरासत दुर्ग घोषित नहीं किया है? मांडलगढ़ दुर्ग को। शीला देवी का मंदिर निम्नलिखित में से किस किले में अवस्थित है? आमेर का किला। आमेर का किला। बसंती नामक किले का निर्माण करवाया था राणा कुंभा ने। रणथंभौर दुर्ग के में किसका प्रसिद्ध मंदिर बना है? त्रिनेश गणेश जी का। त्रिनेश गणेश जी का।
लाल पत्थरों से निर्मित मेहरानगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर अवस्थित है? चिड़ियाटूक पहाड़ी पर। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के रचयिता कौन हैं? कवि महेश, कवि महेश, कवि महेश। मेहरानगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर निर्मित है? चिड़ियाटूक पहाड़ी पर, चिड़ियाटूक पहाड़ी पर। राजस्थान का वेल्लोर कौन सा दुर्ग कहलाता है? भैंसरोडगढ़ दुर्ग। राजपूत वास्तुकला का निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक कछवाहा कुशवाहा शासकों की प्राचीन राजधानी थी? आमेर दुर्ग। किस शहर के किले में जयबान या जयवान तोप को रखा गया है? जयपुर, जयपुर किले में। कौन सा किला पहले बोरास्वरा के नाम से भी जाना जाता था? टॉडगढ़। ईगल की पहाड़ी पर निम्नलिखित में से कौन सा किला स्थित है? जयगढ़ का किला। राजस्थान की प्रमुख मंदिर कैला देवी का विश्व प्रसिद्ध मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? करौली में। लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? तिलवाड़ा बाड़मेर में। बेनेश्वर धाम किन तीन नदी के संगम पर स्थित है? सोम, माही, जाखम। सोम, माही, जाखम। प्रसिद्ध बेनेश्वर धाम कहाँ स्थित है? नवाटा परापर नवाटा परागांव, नवाटा परागांव प्रसिद्ध बेनेश्वर धाम नवाटा परागांव में स्थित है। गुप्तकालीन भ्रमर माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? छोटी सदारी, छोटी सदरी में, सादरी में, छोटी सादरी में। ऑप्शन दो करेक्ट है। राजस्थान का खजुराहो निम्न में से किसे कहा जाता है? किराड़ू मंदिर को। बाड़मेर जिले में स्थित किराड़ू प्राचीन समय की किरात कूप के नाम से प्रसिद्ध रहा। यहाँ की शिल्प एवं मूर्तिकला को देखकर इसे मूर्तियों का खजाना कहा जाता है। किराड़ू की स्थापत्य कला नागर शैली की है। इसे राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। ज्ञातव्य है कि जगत स्थित जगदम्बिका देवी के मंदिर को मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है। नेक्स्ट है, किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर है गुज्जर प्रतिहार शैली का, गुज्जर प्रतिहार शैली का। निम्नलिखित में से राजस्थान के किस स्थान पर सोमेश्वर मंदिर स्थित है? किराड़ू बाड़मेर में। चित्तौड़गढ़ किले के निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा एक जैन मंदिर है? सातवीस देवरी, सातवीस देवरी। हरनी महादेव मंदिर स्थित है भीलवाड़ा में। हरनी महादेव मंदिर भीलवाड़ा में स्थित है। किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी इस्तेमाल किया गया था?
भाराशाह जैन मंदिर बीकानेर। भाराशाह जैन मंदिर बीकानेर। निम्नलिखित में से किस शासक ने टोंक में प्रसिद्ध मंदिर श्री कल्याण जी का निर्माण करवाया था? राजा दिग्वज। राजा दिग्वज। आभानेरी मंदिर कहाँ स्थित है? दौसा में। मंदिरों और स्थानों के निम्नलिखित जोड़ों में से किस जोड़े का सही मिलान नहीं हुआ है? आंसर होगा ऑप्शन फोर, जगदीश मंदिर भीलवाड़ा, इसका सही मिलान नहीं है। मातृ कुंडिया मंदिर किस जिले में स्थित है? चित्तौड़गढ़ में। उदयपुर के निकट एकलिंग जी का मंदिर किस शासक ने बनवाया था? बप्पा रावल ने। राजस्थान में किस जिले में एकलिंगी जी का मंदिर स्थित है? उदयपुर में। मंदिर स्थापत्य की भूमिज शैली किस स्थापत्य शैली की उपशैली है? नागर शैली की। माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर प्रसिद्ध है जैन मंदिर की, जैन मंदिर में कला हेतु। दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू में स्थित पांच मंदिरों के समूह। पहला है आदिनाथ मंदिर, भगवान ऋषभदेव का मंदिर जिसमें दस सौ इकतीस चालुक्य राजा भीम के मंत्री विमल शाह ने निर्मित करवाया। टॉडगढ़ ने कहा कि भारतवर्ष के भावनाओं में ताजमहल के बाद यदि कोई भवन है तो वह है विमल शाह का मंदिर। दूसरा है नेमीनाथ या देवरानी जेठानी मंदिर। चालुक्य राजा वीरधवल के महामंत्री तेजपाल व वस्तुपाल के शिल्पी शोभन देव द्वारा निर्मित दो मंदिर मुख्य मंदिर के द्वार के दोनों ओर दो ताक हैं, जिन्हें देवरानी जेठानी के गवाक्ष कहते हैं। यहाँ नेमीनाथ जी की काले पत्थर की प्रतिमा स्थापित की गई है। तीसरा है पीतलहर आदिश्वर मंदिर। चौथा है खरतर व खरतर वसही मंदिर और पांचवा है महावीर स्वामी मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देलवाड़ा स्थित आदिनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आंसर होगा बीमल शाह ने। नेक्स्ट है, मशहूर बीमल विमल वसही व लून वसही मंदिर कहाँ है? आबू पर्वत पर। आबू पर्वत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा मंदिर विख्यात है जैन मंदिर में कला हेतु। जोधपुर के निकट ओसिया मंदिर का समूह किसकी देन है? प्रतिहार का। ऑप्शन फोर प्रतिहारों का। रंगनाथ जी का मंदिर कहाँ स्थित है? पुष्कर में। रंगनाथ जी यह मंदिर भगवान विष्णु, लक्ष्मी एवं नृसिंह के मूर्तियों से मंडित है।
प्राचीन पांडुपोल मंदिर किस जिले में है? अलवर में। पांडुपोल अलवर में स्थित इस स्थल पांडुपोल में हनुमान जी का विशाल मंदिर है। इसमें हनुमान जी की शयन मुद्रा में विशाल प्रतिमा विद्यमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आभानेरी स्थित हर्षत माता का मंदिर मूल रूप से किसे समर्पित है? विष्णु को। पुष्कर में ब्रह्मा मंदिर के अतिरिक्त राजस्थान में ही ब्रह्मा जी का दूसरा मंदिर कहाँ है? आसोतरा में। आसोतरा में। त्रिपुरा सुंदरी माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? बांसवाड़ा में। त्रिपुरा सुंदरी माता में सिंह व सिंह पर सवार भगवती माता का अष्टधा अष्टदश भुजा की मूर्ति है, जिसकी भुजा में अठारह प्रकार के आयुध हैं। इस मंदिर की गिनती प्राचीन शक्तिपीठों में होती है। धौलागढ़ देवी का मंदिर किस जिला में स्थित है? अलवर में। प्राचीन तांत्रिक शक्तिपीठ सुंधा माता का मंदिर कहाँ स्थित है? जालौर में। सुंधा माता मंदिर अरावली पर्वत श्रृंखला में 1220 मीटर की ऊंचाई के सुंधा पर्वत पर जसवंतपुरा पंचायत समिति क्षेत्र के दंतलावास ग्राम के समीप चामुंडा देवी का प्रख्यात मंदिर स्थित है। यह जालौर का प्रमुख धार्मिक स्थल है। यहाँ वर्ष भर झरना बहता है। मेनाल में सुहवेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किस चौहान शासक ने करवाया था? पृथ्वीराज द्वितीय ने। चार चौमा मंदिर राजस्थान के किस जिले में है? कोटा में। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर गुज्जर प्रतिहार वास्तु शैली का नहीं है? चार चौमा का शिव मंदिर। स्वर्ण नगरी हॉल किस जैन मंदिर का भाग है? नसिया मंदिर अजमेर। नसिया मंदिर अजमेर। भंडदेवरा मंदिर किस जिले में स्थित है? बारां में। राजस्थान में एक देवी मंदिर जहां चूहे बहुत अधिक संख्या में निवास करते हैं का नाम है करनी माता मंदिर, बीकानेर। राजस्थान का कौन सा मंदिर चूहों का मंदिर कहलाता है? करनी माता मंदिर। लटियाल देवी का मंदिर स्थित है फलौदी में। फलौदी में। रणकपुर के जैन मंदिर में कितने खंभे हैं? चौदह सौ चौवालीस। रणकपुर पाली जिले में मधई या मथाई मंदिर नदी के तट पर महाराणा कुंभा ने के शासनकाल में उनके मंत्री धरमशाह द्वारा शिल्पी देपाक के सहयोग से निर्मित देश का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर। इस मंदिर को चौदह सौ चौवालीस खंभों वाला मंदिर, त्रिलोकदीप, नीली गुल विमान, स्तंभों का वन मंदिर, रचना शिल्प के लिए प्रसिद्ध चतुर्मुख जिन प्रसाद मूल गर्भगृह में स्थित आदिनाथ की चौमुखी प्रतिमा पाँच फुट की है एवं ऐसी कुल चार प्रतिमाएं चारों दिशाओं में स्थापित है। आदि नाम से जाना जाता है। रणकपुर जैन मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? मथाई नदी के तट पर। आमेर का जगत शिरोमणि मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया? ऑप्शन है राणा संगा, उदय सिंह और भगवंत दास, और रानी करण कनकवती। आंसर होगा रानी कनकवती के द्वारा। राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर महाभारत के एकमात्र बार्बरिक से संबंधित है? खाटू श्याम का मंदिर, खाटू श्याम मंदिर। निम्नलिखित में से किस शहर में राव छत्रसाल द्वारा केशवाराय पाटन में केशवा राव का मंदिर निर्मित करवाया गया? बूंदी। निम्नलिखित में से किस शहर में सहस्रबाहु मंदिर स्थित है? उदयपुर में। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन बी एकलंगी जी मंदिर, एकलिंग जी मंदिर जयपुर, ये सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, बरौली मंदिर परिषद का संबंध किस वंश के शासकों से है? गुज्जर प्रतिहार। राजस्थान का जलमहल किसे कहा जाता है? बटाडू का कुआं बाड़मेर, राजस्थान का जलमहल। बटाडू का कुआं बाड़मेर बायतू पंचायत समिति के बटाडू ग्राम में आधुनिक पाषाण कला से बना संगमरमर का कुआं दर्शनीय है। इसे रेगिस्तान का जलमहल कहा जाता है। नेक्स्ट है, वह किला जिसमें एक जैसे नौ महल है, नाहरगढ़ का किला। नाहरगढ़ का किला सुदर्शनगढ़ नाम से प्रसिद्ध इस किले का निर्माण सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में सवाई जयसिंह के प्रारंभ ने प्रारंभ करवाया था। इसको वर्तमान स्वरूप सवाई राम सिंह द्वारा प्रदान किया गया। अतः अरावली पर्वतमाला पर स्थित यह दुर्ग जयपुर के मुकुट के समान सवाई माधो सिंह ने अपनी नौ प्रेमियों के नाम पर एक जैसे नौ महलों का निर्माण करवाया। विश्व का सबसे बड़ा चांदी का पात्र कहाँ रखा हुआ है? सिटी पैलेस जयपुर में। सिटी पैलेस जयपुर में। जयपुर का प्रसिद्ध हवा महल का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? महाराजा प्रताप सिंह के द्वारा। हवा महल की पहली मंजिल का नाम क्या है? प्रताप मंदिर। हवा महल की डिजाइन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया था? लालचंद उस्ताद, लालचंद उस्ताद के द्वारा। फतेह प्रकाश महल का निर्माण निम्नलिखित में से किस किले में करवाया गया था? चित्तौड़गढ़ का किला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोगी महल स्थित है रणथंभौर में, रणथंभौर दुर्ग में। रणथंभौर दुर्ग में प्रवेश कर, प्रवेश द्वार के बाईं ओर स्थित जोगी महल है। यहाँ एक ऋषि रहता था। राजा ने ऋषि के रहने के लिए इस भवन का निर्माण करवाया था, किंतु बाद में यहाँ साधुओं ने डेरे लगाने लगे, इसी कारण इसका नाम जोगी महल पड़ गया। कौन सा महल रणथंभौर में अवस्थित है? जोगी महल। छीतर पैलेस के नाम से प्रसिद्ध है उम्मेद भवन पैलेस। उम्मेद भवन जोधपुर, इसका शिलान्यास 18 नवंबर 1928 को महाराजा उम्मेद सिंह द्वारा किया गया। उम्मेद भवन एशिया के भव्य प्रसादों में से एक है। इसका निर्माण अकाल राहत कार्यों के तहत संपन्न हुआ। उम्मेद भवन को छीतर पत्थर से बनाने के कारण छीतर पैलेस भी कहा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है राजस्थान की प्रमुख छतरियां। प्रसिद्ध चौरासी खंभों की छतरी कहाँ स्थित है? ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, बार बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है। प्रसिद्ध चौरासी खंभों की छतरी कहाँ स्थित है? बूंदी में। चौरासी खंभों की छतरी भगवान शिव को समर्पित इस छतरी का निर्माण राजा अनिरुद्ध के भ्राता देव ने करवाया। कोटा रोड पर स्थित इस दो मंजिला छतरी के चबूतरे के चारों ओर विभिन्न पशु पक्षियों आदि के चित्र पत्थर पर उकेरे गए हैं। मूसी महारानी की छतरी कहाँ है? अलवर में। मूसी महारानी की छतरी अस्सी खंभों वाली इस छतरी का निर्माण 1815 ईस्वी में विनय सिंह के ने करवाया। इसे मूसी महारानी व तत्कालीन महाराजा बख्तवार सिंह की स्मृति में बनाया गया। इस छतरी की पहली मंजिल लाल पत्थर व दूसरी मंजिल श्वेत पत्थर से निर्मित है। जोधपुर में प्राचीन राजाओं की छतरी एवं उद्यान के लिए प्रसिद्ध स्थान का नाम है मंडोर। जयपुर स्थित गैटोर की छतरियां किस वंश के राज परिवार से संबंधित है? कछवाहा। गैटोर नाहरगढ़ किले की तलहटी में स्थित जयपुर के दिवंगत राजाओं की संगमरमर निर्मित कलात्मक छतरिया के लिए प्रसिद्ध स्थल है। बत्तीस खंभों की छतरी स्थित है रणथंभौर में। जय सिंह की जय सिंह जय जैत्र सिंह की छतरी हमीर देव के पिता की स्मृति में बत्तीस खंभों की छतरी रणथंभौर दुर्ग में है। राजस्थान में बड़ा बाग छतरियां कहाँ पर अवस्थित है? जैसलमेर में।
बड़ा बाग यह जैसलमेर के महारावलों के शमशानों पर बनी कलात्मक छतरियों के लिए विख्यात है। महारावल जैत सिंह ने यहाँ पंद्रह में जैतसर सरोवर का निर्माण करवाया। यहाँ छत्रपाल जी का मंदिर भी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोराध्याय की छतरी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? राजा अजीत सिंह के द्वारा। यह छतरी जोधपुर ज़िले में स्थित है। इसमें से सबसे प्राचीन छतरी का निर्माण राजा अजीत सिंह ने 1711 ईस्वी में अपनी ध्याय की स्मृति में करवाया था। आज़ादी के बाद इसके पास ही गोराध्याय की एक और छतरी बनवा दी गई। देवी कुंड सागर की छतरियाँ कहाँ पर स्थित हैं? बीकानेर में। देवी कुंड बीकानेर शहर से पाँच मील दूर देवी कुंड सागर के सामने कल्याण नारायण के पास, सागर के पास अवस्थित बीकानेर राजघराने के निजी शमशान घाट। यहाँ निर्मित राजा महाराजा एवं उनकी परिवार की छतरियों में महाराजा सूरज सिंह की सफ़ेद संगमरमर निर्मित छतरियाँ प्रसिद्ध हैं। निम्नलिखित में से किस छतरी को शेखावाटी की सबसे बड़ी छतरी माना जाता है? राम गोपाल पोद्दार की छतरी। राम गोपाल पोद्दार की छतरी। मेवाड़ नरेश राणा अमर सिंह एवं राणा कर्ण सिंह की छतरियाँ अवस्थित हैं आहर उदयपुर आहर उदयपुर में। राजस्थान की प्रसिद्ध छतरियाँ बत्तीस खंभों की छतरी रणथंभौर में, चौरासी खंभों की छतरी बूंदी, मूसी रानी की छतरी अलवर में, झाग झारबाग की छतरियाँ कोटा बूंदी, गैटोर की छतरी जयपुर, रैदास की छतरी चित्तौड़गढ़, जसवंत थरा की छतरी जोधपुर, बड़ा बाग की छतरी जैसलमेर, गोपाल सिंह की छतरी करौली, राजा बख्तर सिंह की छतरी अलवर, महाराणा प्रताप की आठ खंभों की छतरी बाडोल, देवी कुंड की छतरी बीकानेर। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट छतरियाँ है राजस्थान की। राजस्थान की प्रसिद्ध बाबरिया एक दृष्टि में चांद बावड़ी दौसा में है, बुबानिया कुंड आभानेर दौसा में, विशाल बावड़ी भांडरोज भंडारेज दौसा में, देवरा बावड़ी बेंगू चित्तौड़गढ़, सुनार की बावड़ी बेंगू चित्तौड़गढ़, झा झालर बावड़ी बेंगू चित्तौड़गढ़, भारतीयों की बावड़ी गांधीनगर चित्तौड़गढ़, मामादेव कुंड कुंभलगढ़ राजसमंद में, पाताल तोड़ या लंबी बावड़ी धौलपुर में, आलूदा व बुबानिया कुंड आलूदा दौसा में, भंडारेज बावड़ी भंडारेज सतबीस देवरी बावड़ी चित्तौड़गढ़, नाथ जी या पुरी जी पुरी जी की बावड़ी बेंगू चित्तौड़गढ़, माता जी की बावड़ी बेंगू चित्तौड़गढ़, खुरा की बावड़ी बड़ी सादरी चित्तौड़गढ़, रानी की बावड़ी बूंदी, मंदाकिनी कुंड अचलगढ़ सिरोही, हर्षनाथ की बावड़ी हर्षगिरी सीकर में स्थित है।
राजस्थान की प्रमुख हवेलियां। पटावों की हवेली कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। पटुओं की हवेली अठारहवीं शताब्दी में उत्तरार्ध में जैसलमेर के एक व्यवसायी गुमान चंद पटुआ के पांच पुत्रों ने इस हवेली का निर्माण लगभग 50 वर्ष में पूर्ण करवाया। इनके झरोखे अनुपम व उत्कृष्ट नक्काशाही से युक्त हैं। भित्ति चित्रण की दृष्टि से राजस्थान की हवेलियां प्रसिद्ध हैं। शेखावटी भूगर्भीय वैभव से महिमा मंडित नाग नामी गिरामी उद्योगपतियों एवं अनगिनत शहीदों की जन्मभूमि झुंझुनू जिले में भित्ति चित्रों वाली हवेलियां, किले व स्मारक विशेष दर्शनीय हैं। सलीम सिंह की हवेली और नथमल की हवेली स्थित हैं जैसलमेर में। नेक्स्ट, लड़ियों की हवेली तथा गोयनका की हवेली झुंझुनू जिले के किस स्थान पर स्थित है? मांडवा, मांडवा स्थान पर। चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? आभानेरी में। चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? आभानेरी में। राजस्थान के किस ऐतिहासिक धरोहर को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल नहीं किया गया है? आमेर की हवेली। राजस्थान की चित्रकला। निहाल चंद्र किस शैली का चित्रकार चित्रकार था? किशनगढ़ शैली। किशनगढ़ शैली नारी सौंदर्य पर आधारित बतख केले की प्रधानता प्रसिद्ध चित्रकार निहाल चंद्र, लाडलीदास, रामनाथ, सावंत सिंह, नागरीदास ने अपनी प्रेमिका रसिक प्रिया बानी ठानी का चित्रण चित्र निहाल चंद्र नामक चित्रकार ने बनवाया। इस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय एरिक डिक्स व फयाज अली को जाता है, जिन्होंने इसे भारत की मोनालिसा कहा जाता है, कहा है। भारत की मोनालिसा कहा है। बनी ठनी पेंटिंग संबंधित हैं किशनगढ़ अजमेर शैली से। किशनगढ़ अजमेर शैली से। किस शासक के काल में किशनगढ़ चित्रकला शैली अपने चरम सीमा पर थी? राजा नागरीदास, राजा नागरीदास के शासनकाल में। नेक्स्ट है, रामनाथ, तुलसीदास, सवाई राम और लाडली दास किस चित्रकार शैली से संबंधित है? किशनगढ़ चित्रकला शैली से। नेक्स्ट, बनी ठनी चित्रकारी सावंत सिंह नागरीदास के समय किसके द्वारा बनाई गई? निहाल चंद के द्वारा। ऑप्शन ए निहाल चंद के द्वारा। नेक्स्ट, किशनगढ़ चित्रकला शैली के शैली के संरक्षक सावंत सिंह की मृत्यु कहाँ हुई? वृंदावन में। वृंदावन में।
कोटा के किस शासक के काल में शिकार का चित्रण कोटा शैली का प्रतीक बना? राजा उम्मेद सिंह के शासनकाल में। उन्नीस सौ तिहत्तर में भारत सरकार द्वारा राजस्थानी चित्र शैली के किस चित्र पर स्मरणीय डाक टिकट जारी किया गया? बनी ठनी चित्र शैली पर। पाँच मई उन्नीस सौ तिहत्तर को बनी ठनी पर बीस पैसे का डाक टिकट जारी किया गया। निम्न में से किसका चित्रण कपड़े पर नहीं किया जाता है? पाने का। ऊंट की खाल पर चित्रांकन किस शैली, किस कला शैली की विशेषता है? बीकानेर शैली। ऊंट की खाल पर चित्रांकन बीकानेर की शैली। प्रसिद्ध गीत गोविंद चित्र किस शैली का है? मेवाड़ शैली का। मूमल जैसलमेरी शैली, गीत गोविंद मेवाड़ शैली तथा बनीठनी चित्रकार मोरध्वज निहाल चंद्र किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्र है। चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नासिरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया? अमर सिंह प्रथम। चावंड चित्रकला शैली का विकास किस क्षेत्र में हुआ? मेवाड़ क्षेत्र में। गोपाल, उदय, हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित थे? आमेर जयपुर शैली। आमेर जयपुर शैली। निम्न में से कौन सा चित्रकार चित्रकला की मेवाड़ शैली से संबंध था? साहिब बदीन। साहिब बदीन। सुपासहन चित्रम क्या है? सुपासहन चित्रम क्या है? चित्रित ग्रंथ है। चित्रित ग्रंथ है। अटपटी पगड़ी चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? मेवाड़। नाथ द्वारा शैली के पेंटिंग्स को सामान्यतः कहा जाता है पिछवाई। पशु पक्षियों को किस चित्रण शैली में विशेष स्थान मिला है? बूंदी शैली में। निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार अलवर शैली की चित्रकला से संबंधित नहीं है? नानकाराम। नानकाराम किशनगढ़ शैली से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1628 में मेवाड़ में रागमाला चित्रांकन को किसने चित्रित किया था? साहेबदीन। किसने? साहेबदीन ने। नेक्स्ट है, राजस्थान की कौन सी शैली श्रावक प्रतिक्रमण सूत्रचूर्णी चित्रकला पर आधारित प्राचीन संग्रह है? ये बताना है। आंसर होगा मेवाड़। मेवाड़ शैली रावल तेज सिंह के समय का सबसे प्राचीनतम चित्रित ग्रंथ सावन परिक परिकमत सूत्र चुन्नी श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी है जो तारपत्र पर रचित एवं चित्रित है। यह ग्रंथ मेवाड़ शैली का उपलब्ध प्रथम उदाहरण है। राजस्थान की किस उपशैली में शिकार दृश्य चित्रण श्रेष्ठ श्रेष्ठ समझे जाते हैं? कोटा। कोटा शैली शिकार दृश्यों पर आधारित हिरन, शेर, कबूतर, बत्तख, खजूर की प्रधानता है। रामलाल अली रजा एवं हसन जैसे विख्यात चित्रकारों का त्रिगुट किस चित्रशैली से संबंधित है? बीकानेर चित्रशैली। राजस्थान में मूर्ति कला के लिए कौन सा शहर विख्यात है? जयपुर। जयपुर शैली, इस शैली का स्वर्ण काल सवाई प्रताप सिंह के समय के शासनकाल को माना जाता है। इस शैली में साहिब राम नामक चित्रकार ने ईश्वरी सिंह का राजस्थान में प्रथम आदम कद चित्र बनाया। प्रसिद्ध चित्रकृति ढोला मारू की शैली है जोधपुर। मारवाड़ जोधपुर शैली, इस शैली के चित्रों के सवारी चित्र ऊंट, हाथी, घोड़ा आदि तथा मोर व हंस के चित्रों की प्रधानता है। इस शैली के प्रमुख चित्र ढोला मारू, मुमलदे, निहालदे, रूपमती, बाज बहादुर, उजली जेठवा आदि हैं। किस चित्र शैली में मतीराम रचित उन्नीसवीं शताब्दी की हिंदी साहित्य रचना रजराज रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया है? मारवाड़। किस चित्र शैली में? मारवाड़ शैली में। साहित्यिक राजस्थान का साहित्यिक विकास। पहला क्वेश्चन, पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? जयनायक भट्ट। जयनायक भट्ट द्वारा लिखित इस ग्रंथ में पृथ्वीराज चौहान पृथ्वीराज चौहान के वंशक्रम एवं उनकी उपलब्धियों का वर्णन किया है। इसमें अजमेर के विकास एवं परिवेश की प्रामाणिक जानकारी है। नेक्स्ट, विसलदेव रासो की मुख्य महिला पात्र निम्नलिखित में से कौन सी हैं? राजमती। नरपति नल्लाह द्वारा नलाह द्वारा लिखित यह ग्रंथ सांभर के राजा विसलदेव तथा राजमती की प्रेम कथा पर आधारित है। राजस्थान साहित्य की कौन सी श्रेणी कहानी या कथा विद्या से संबंधित है? वात। वात कहानी किसी व्यक्ति या जाति या घटना या प्रसंग का संक्षिप्त इतिहास वात कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबंध चिंतामणि का लेखक था? आंसर होगा मेरुतुंग। मेरुतुंग द्वारा रचित प्रबंध चिंतामणि ब्राह्मण साहित्य का प्रमुख ग्रंथ है। बेली कृष्ण रुक्मणी किस भाषा का ग्रंथ है? उत्तरी मारवाड़ी। उत्तरी मारवाड़ी भाषा का।
बेली कृष्ण रुकमणि की लेखक थे Prithviraj. Lieutenant colonel James Tod द्वारा लिखित Annals and Antiquities of Rajasthan पुस्तक में टॉड ने इसका दूसरा नाम दिया है। आंसर होगा A, the central and western Rajput state of India. Muhnait Nainsi का प्रसिद्ध ग्रंथ है मुहनैत नैस, नैस, नैन्सी रिख्यात। मुहनैत नैन्सी रिख्यात। किसका लेखक वीरभान था? राजा रूपक का, राजरूपक, वीरभान राजरूपक। राजविलास की रचना किसने की थी? आंसर होगा कवि मानसिंह ने। बुद्धि विलास ग्रंथ के लेखक हैं बखत राम शाह। बखत राम शाह बुद्धि विलास के लेखक। फाटका जांजल शीर्षक नाटक के लेखक कौन हैं? शिवचंद्र भरतिया। शिवचंद्र भरतिया। वंश भास्कर का रचयिता है सूर्यमल मिश्र। सूर्यमल मिश्र द्वारा रचित वंश भास्कर नामक प्लिंग काव्य ग्रंथ में बूंदी राज्य का विस्तृत ऐतिहासिक एवं राजस्थान के अन्य राज्यों का संक्षिप्त रूप में वर्णन किया है। वंश भास्कर जो पूर्ण करने का कार्य इनके दत्तक एवं मुरारीदान ने किया था। क्रांतिकारी रचना चेतावनी का चुंगतिया के रचयिता थे। क्रांतिकारी रचना चेतावनी का चुंगतिया के रचयिता थे। आंसर होगा केसरी सिंह बारहट। ऑप्शन फोर केसरी सिंह बारहट। चेतावनी रा चुगटिया केसरी सिंह बारहट ने तेरह सोरठे हैं जो डिंगल भाषा में मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह को भेजे गए थे, जिन्हें पढ़कर महाराणा का स्वाभिमान जागृत हो गया और वे कर्जन द्वारा एडवर्ड समाप्त के सम्मान में आयोजित दिल्ली दरबार में सम्मिलित नहीं हुए। निम्नलिखित में से कौन सी कविता सुनने के बाद शाही नरेश ब्रिटिश वायसराय से मिलने के लिए दिल्ली नहीं गए थे? चेतावनी रा चुगटिया। चेतावनी रा चुंगटिया। नेक्स्ट है, करनी शतक, चुंडा शतक और हारी शतक जैसी पुस्तकें किसने लिखी हैं? नाथू सिंह महियारिया। नाथू सिंह महियारिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर सतसई के लेखक हैं सूर्यमल मिश्रन। सूर्यमल मिश्रन संत 1815 में चारण कुल में जन्मे श्री सूर्यमल मिश्रन बूंदी के महाराव राम सिंह के दरबारी कवि थे। इन्हें आधुनिक राजस्थानी काव्य के नवजागरण का पुरोधा कवि माना जाता है। इन्होंने वंश भास्कर, वीर सतय, सती रासो, धातु रूप वाली, रावरंजाट, बालवंत विलास आदि ग्रंथ की रचना की। इन्हें वीर इन्होंने इन्हें वीर रसावतार कहा जाता है। वीर रसावतार कहा जाता है सूर्यमल मिश्रण को। हमीर रासो एवं हमीर काव्य के रचनाकार हैं सांगरधर, सारंगधर। हमीर रासो सारंगधरी द्वारा लिखित इस ग्रंथ में चित्तौड़ के राजा हमीर व मुस्लिम शासक अलाउद्दीन खिलजी के बीच हुए युद्ध का ओजस्वी विवरण है। बीकानेर के राठौर रिख्यात के लेखक थे दयालदास। निम्न में से किस राजपूत शासक द्वारा नेह तरंग रचित हैं? राव बुद्ध सिंह के द्वारा। हमीर रासो किस भाषा का ग्रंथ है? संस्कृत भाषा का। भारतीय प्राचीन लिपि माला के लेखक का नाम है गौरी शंकर हीराचंद ओझा। गौरी शंकर हीराचंद ओझा। बादली के रचनाकार हैं चंद्र सिंह। चंद्र सिंह बीरकाली। इन्होंने बादली, लू, डपर आदि ग्रंथ की रचना की। शिशुपाल वध का लेखक था भीनमाल का माघ। भीनमाल का माघ। शिशुपाल वध के लेखक भीनमाल में जन्मे कवि माघ हैं। नेक्स्ट है the early Chauhan dynasties Rajasthan के किस प्रमुख इतिहासकार की रचना है? Doctor Dasharath Sharma. Doctor Dasharath Sharma. Marwar रा परगना री विख्यात ग्रंथ लिखा है मुहनैत नैन्सी। नैन्सी मुहनैत नैन्सी के द्वारा। मुहनैत नैन्सी द्वारा रचित मारवाड़ रा परगना री विगत, इसे गांव री विख्यात या सर्वग्रह भी कहते हैं। तत्कालीन समय में सभी परगनों की आमदनी, ठिकानों की रेख, चक्री भूमि की किस्म, फसलें, सिंचाई के साधनों, जातिवार घरों की संख्या के आंकड़े, आबादी आदि का वर्णन किया गया है। इसलिए इसे राजस्थान का गजेटियर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोक शतक के लेखक कौन थे? शोक शतक के लेखक आंसर होगा बाला बख्श। बाला बख्श। पद्मावत किसके द्वारा लिखी गई थी? मलिक मोहम्मद जैसी के द्वारा। मलिक मोहम्मद जैसी के द्वारा। कान्हड़ दे प्रबंध का रचयिता कौन है?
पद्मनाभ। कान्हड़ देव प्रबंध का रचयिता पद्मनाभ। जालौर के चौहान अखैराज के आश्रित पद्मनाभ के ने कान्हड़ देव प्रबंध नामक ग्रंथ की रचना की। वीर रस प्रधान इस रचना को राजस्थानी महाकाव्य कहा जाता है। इस ग्रंथ में कान्हड़ देव और अलाउद्दीन खिलजी के युद्ध का चौपाई, दोहा आदि से युक्त रोचक वर्णन मिलता है। जयसिंह सूरी लेखक थे। हमीर मद मर्दन, हमीर मद मर्दन जयसूरी, जयसिंह सूरी लेखक थे हमीर मर मर्दन के। जयसिंह सूरी द्वारा रचित हमीर मद मर्दन में रणथंभौर के राणा हमीर देव चौहान का वर्णन किया गया है। हमीर हट ग्रंथ किसके द्वारा रचित है? चंद्रशेखर के द्वारा। चंद्रशेखर द्वारा रचित हमीर हट में रणथंभौर के चौहान एवं राणा हमीर देव का इतिहास उल्लेखित है। प्रेम विनोद नामक ग्रंथ किसकी रचना है? छत्र कुमारी का। छत्र कुमारी का। चंद्रवरदाय द्वारा रचित ग्रंथ हैं पृथ्वीराज रासो। कवि पृथ्वीराज के समकालीन चंद्रवरदाय की प्रसिद्ध रचना पृथ्वीराज रासो है। यह हिंदी का सर्वप्रथम उपलब्ध महाकाव्य है। वीर विनोद नामक ग्रंथ के प्रणेता हैं श्यामल दास। वीर विनोद नामक ग्रंथ के प्रणेता श्यामल दास। बातारी फुलवारी नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? विजयदान देथा। विजयदान देथा साहित्य जगत में बिज्जी के नाम से विख्यात पैतृक गांव बोरुंदा। प्रमुख रचना बापू के तीन हत्यारे, बातारी फुलवारी, अनोखा पेड़, चौधराइन की चतुराई, सपन प्रिय, मित्र मृणाल, अलेखू हिटलर, दुविधा, हिंदी फिल्म पहेली इत्यादि हैं। हबीब तनवीर का चरणदास चोर नामक नाटक मूल रूप से डॉट द्वारा रचित एक शास्त्रीय राजस्थानी लोक कथा का रूपांतरण था। विजयदान देथा। हबीब तनवीर का चरणदास चोर नामक नाटक मूल रूप से विजयदान देथा द्वारा रचित एक शास्त्रीय राजस्थानी लोक कथा का रूपांतरण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी भाषा में दुविधा और अलेखू हिटलर जैसी कथाओं के रचयिता हैं विजयदान देथा। विजयदान देथा। निम्नलिखित लेखकों में किसकी कहानी पर आधारित फिल्म पहेली का निर्माण अनमोल पालेकर द्वारा किया गया था? विजयदान देथा। विजयदान देथा।
नेक्स्ट है, नैन्सी री ख्यात किस भाषा में लिखी गई है? आंसर होगा राजस्थानी। नैन्सी री ख्यात राजस्थानी भाषा में मुहनैत नैन्सी नैन्सी द्वारा रचित यह सबसे प्राचीन एवं विश्वसनीय ख्यात है। इन्होंने दरबार के प्रभाव से दूर रहकर अपने स्वामी के गुण एवं दोषों का वर्णन किया है। इस ख्यात में राजपूत जाति के विभिन्न शाखाओं का विस्तृत वर्णन मिलता है। इस ख्यात में जोधपुर, बीकानेर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, बुंदेलगढ़, प्रतापगढ़ आदि राज्यों में के मंदिरों, किलों, तीर्थों, जौहरों आदि का विस्तृत वर्णन मिलता है। इसमें चौहानों, राठौरों, कछवाहों एवं भाटियों के इतिहास विस्तृत रूप से उपलब्ध है, जो अन्यत्र मिलना दुर्लभ है। इस ख्यात की मुख्य विशेषता है कि इनमें कभी कहीं भी है का प्रयोग नहीं हुआ है, कहीं भी है का प्रयोग नहीं हुआ है। नेक्स्ट है, वीर सतसई बल बल वधिलास और रामरण जाट के लेखक हैं सूर्यमल मिश्र। हमीर महाकाव्य के लेखक नयनचंद्र सूरी है। रसिक रत्नावली के रचयिता थे नरहरिदास। रसिक रत्नावली के रचयिता नरहरिदास। सुंदर विलास के रचयिता थे सुंदर दास। सुंदर दास सुंदर दास जी सुंदर दास जी का जन्म पंद्रह सौ संतानवे में दौसा में हुआ था। सुंदर दास ने निम्नलिखित ग्रंथों की रचयिता की, जिनमें प्रमुख सर्वांग योग, बावनी, बारह अष्टक, ज्ञान समृद्ध, सुंदर विलास व सवैया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढोला मारू रा दूहा के रचयिता हैं कवि कल्लोल। कवि कल्लोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित लेखकों में से कौन ए history of Rajasthan के लेखक हैं? Rima Huja, option A Rima Huja.